हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। सो फ्रेंड्स, बड़ी खुशखबरी आ रही है ग्रुप डी दो अठारह अभ्यर्थियों के लिए आपका सेंट्रल रेलवे की तरफ से। सो फ्रेंड्स, आप लोग देख रहे हैं ये आपका आरआरसी सेंट्रल रेलवे का ऑफिशियल वेबसाइट है आपके स्क्रीन पर। और दोस्तों यहाँ देखिए लेटेस्ट सूचना में, जिसका आप लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे थे, प्रोविजनल पैनल पार्ट नंबर टेन। तो दोस्तों यहाँ पर प्रोविजनल पार्ट नंबर टेन घोषित हो चुका है। तो चलिए दोस्तों इस notification को हम डाउनलोड करके आपको बता देते हैं कि कितने लोगों का किस किस कैटेगरी में सिलेक्शन हुआ है। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक Share कर दीजिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, चैनल को क्या करना है, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लेना है ताकि रेलवे भर्ती के पल पल के अपडेट आपको मिलती रहे सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों डायरेक्टली चलते हैं अब notification में और देखते हैं डिटेल में। सो फ्रेंड्स, ये रहा वो ऑफिशियल सूचना आपके स्क्रीन पर, railway recruitment cell western railway Mumbai. और दोस्तों यहाँ देखिए ग्रुप डी दो अठारह का notification संख्या है। और यहाँ सब्जेक्ट में देखिए दोस्तों, declaration of provisional panel part number ten and replacement panel part one. तो दोस्तों ये आपका प्रोविजनल पार्ट टेन है और उसके साथ ही साथ आपका रिप्लेसमेंट पैनल पार्ट वन भी है, यानी कुछ लोगों को यहाँ पर रिप्लेस किया गया है। तो पूरी सूचना को देखने के दोस्तों चलते हैं नीचे और देखते हैं दोस्तों, ये पॉइंट बाय पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। तो पॉइंट नंबर वन में आते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पर after declaration of provisional panel part eight, RRC western railway has conducted document verification. तो दोस्तों आपका आठवां पैनल जो घोषित हुआ था उसके बाद आरआरसी ने एक डिसाइड किया कि यहाँ पर एक बार फिर से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाया जाए और नए लोगों को मौका दिया जाए, क्योंकि कैंडिडेट का शॉर्टफॉल वहाँ पर हो गया था। Of 362 non PWD candidate. तो दोस्तों यहाँ पर आप बताया जा रहा है कि टोटल तीन सौ बासठ लोगों का जो कि नॉन PWD है यानी गैर दिव्यांगजन है, उनका नाइन्थ स्टेज में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाया गया था। और उसके बाद and 48 PWBD candidate fifth stage from twenty second September 2021 to 12 October 21 and from 25/10/2021 to 27/10/2021. Second and final chance for absentees. Pending cases of some candidate of earlier DVs have been finalized. तो दोस्तों बताया जा रहा है कि यहाँ पर उसके बाद आपका 48 दिव्यांगजनों को भी यहाँ पर मौका मिला था डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का, जो कि उनका फिफ्थ स्टेज में होने का था। तो आपका इन इन डेट्स में वो सारा कुछ प्रोसेस कंप्लीट हुआ। और उसके बाद कुछ लोगों का पेंडिंग केसेस भी था तो उनको भी यहाँ पर फाइनलाइज कर दिया गया था। अब आते हैं पॉइंट नंबर सेकेंड में। देखिए यहाँ पर on completion of formalities as per the procedure laid down by railway recruitment board, railway recruitment cell western railway further declare the provisional panel part ten. तो दोस्तों बताया जा रहा है कि पूरा जो फॉर्मेलिटी होता है रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड का, रेलवे रिक्रूटमेंट सेल का, तो पूरे प्रोसीजर को कंप्लीट करने के बाद अब रेलवे ने डिसाइड किया दोस्तों कि यहाँ पर आपका प्रोविजनल पार्ट टेन भी घोषित किया जाए of sixteen non PWD candidate and six PWD candidate on twenty one eleven two thousand twenty one and also replacement panel of part one of 175 non PWD candidate. तो दोस्तों यहाँ बताया जा रहा है कि आपका जो ये घोषित हुआ है प्रोविजनल पार्ट टेन, इसमें टोटल आपका सिक्सटीन गैर दिव्यांगजन है और छः दिव्यांगजन है और साथ ही साथ रिप्लेसमेंट पैनल में भी यहाँ पर जो नॉन पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट का आ रहा है एक सौ पचहत्तर लोगों का यहाँ पर रोल नंबर मौजूद है। तो चलिए अब डिटेल में चलते हैं लिस्ट में। तो देखिए यहाँ पर the detail of provisionally empanelled candidate are as under. अब दोस्तों लिस्ट में देखिए यहाँ पर कैटेगरी वाइज हम डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले आता है हमारा अनरिजर्व कैटेगरी में, तो यहाँ प्रोविजनल पार्ट टेन में टोटल आठ लोगों का सिलेक्शन हुआ है और रिप्लेसमेंट पैनल वन में टोटल एक सौ छः लोगों का सिलेक्शन हुआ है, जो कि आपका गैर दिव्यांगजन श्रेणी में आते हैं। उसके बाद ओबीसी में प्रोविजनल पैनल पार्ट टेन में छः, रिप्लेसमेंट पैनल पार्ट वन आपका ट्वेंटी एट, अट्ठाईस लोगों का सिलेक्शन हुआ है, ठीक है। और अगर बात करें पीडब्ल्यूडी की, तो यहाँ देखिए एलडी में टोटल चार लोगों का सिलेक्शन हुआ है, वीआई में दो, और उसके बाद एससी कैटेगरी में आते हैं तो यहाँ देखिए प्रोविजनल पार्ट टेन में दो का सिलेक्शन हुआ है, रिप्लेसमेंट पैनल पार्ट वन में टोटल चौबीस लोगों का सिलेक्शन हुआ है। और एचआई की बात करें तो यहाँ पर जीरो लोग, यानी किसी का भी सिलेक्शन इसमें नहीं हुआ है। और उसके बाद एसटी में आते हैं तो एसटी में टोटल प्रोविजनल पैनल पार्ट टेन में जीरो, यानी किसी का सिलेक्शन नहीं हुआ है। रिप्लेसमेंट पैनल पार्ट वन में सत्तर लोगों का सिलेक्शन हुआ है और एमडी कैटेगरी में किसी का फिलहाल यहाँ सिलेक्शन नहीं हुआ है। और टोटल की बात करें दोस्तों तो प्रोविजनल पार्ट टेन में टोटल सोलह लोगों का सिलेक्शन हुआ है, रिप्लेसमेंट पैनल पार्ट वन में एक सौ पचहत्तर लोगों का सिलेक्शन हुआ है। और अगर पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट की बात करें तो टोटल यहाँ पर टोटल छः लोगों का सिलेक्शन हुआ है। अब आते हैं नीचे जो, तो नीचे देखिए यहाँ पर एनबी में कुछ बातें लिखी गई है, तो देखिए यहाँ पर result of some of the non PWD and PWBD candidate is still kept pending. तो दोस्तों यहाँ पर बताया जा रहा है कि कुछ दिव्यांगजन, कुछ गैर दिव्यांगजन का जो रिजल्ट है अभी भी पेंडिंग रखा गया है and has not being declared, तो अभी तक उनका डिक्लेयर्ड नहीं हुआ है। Shall be declared at later stage subject to fulfilment of all laid down recruitment. तो दोस्तों बताया जा रहा है कि यहाँ पर जैसे जैसे उनका जो भी रिक्वायरमेंट है फुलफिल होगा, वैसे वैसे इन सभी का जिनका अभी तक पेंडिंग रखा गया है तो उनका रिजल्ट भी घोषित होगा। इसका मतलब दोस्तों आपका प्रोविजनल पार्ट इलेवन भी जल्द आने वाला है। तो जिनका इस लिस्ट में नाम नहीं है, रोल नंबर मौजूद नहीं है, वो हड़बड़ाए नहीं, उनका भी लिस्ट में नाम आएगा। अगला हो सकता है कि इलेवन पैनल जब घोषित होगा उस समय आएगा, ठीक है।
अब आते हैं पॉइंट नंबर थ्री में। देखिए यहाँ पर allotment of post division unit shall be decided in due course. तो दोस्तों बताया जा रहा है कि अलॉटमेंट यानी आपका किस पोस्ट में हुआ, कहाँ कौन से डिवीजन में सिलेक्शन हुआ है, वो लेटर स्टेज में डिक्लेयर किया जाएगा। And shall be subject to availability of vacancies. तो वैकेंसीज यानी कितनी, किस किस पोस्ट में, किस जोन में, किस डिवीजन में कितनी वैकेंसीज है, उस हिसाब से आपका डिवीजन अलॉटमेंट होगा। रिक्विजिट मेडिकल फिटनेस, आपके मेडिकल फिटनेस को भी वहाँ पर देखा जाएगा। Option etcetera. Offer of appointment shall be dispatched by respective division unit. अब बताया जा रहा है कि दोस्तों आपका जो ज्वाइनिंग लेटर है, ऑफर लेटर है, वो आपके डिवीजन से, आपके यूनिट से आपको स्पीड पोस्ट या रजिस्टर्ड के माध्यम से आपके घर में भेज दिया जाएगा। अब दोस्तों ये रहा नेक्स्ट पेज पॉइंट नंबर फोर में। तो देखिए यहाँ पर merit and rank shall be declared at later stage. तो मेरिट और रैंक फिलहाल यहाँ पर नहीं दिया गया है। पॉइंट नंबर फाइव में आते हैं। तो after declaration of provisional panel part ten total candidate 5883 are empanelled. तो दोस्तों बताया जा रहा है कि यहाँ पर पाँच हज़ार आठ सौ तिरासी लोगों का पैनल पार्ट टेन के बाद सिलेक्शन यहाँ पर हो चुका है। टोटल नंबर ऑफ सीट आपको पता ही होगी दोस्तों, तो आप उससे हिसाब लगा सकते हो कितनी सीटें अभी बाकी है। अब आते हैं लिस्ट में, देखते हैं यहाँ पर कितनी सीटें बाकी है। तो देखिए यहाँ पर कैटेगरी वाइज हम आते हैं। सबसे पहले हमारा आया था अनरिजर्व कैटेगरी का, तो इसमें नॉन PWD की बात करें तो उनतीस सौ सोलह लोगों का सिलेक्शन हुआ है। और उसके बाद PWD में एलडी का तो चौवन लोगों का सिलेक्शन हुआ है। ओबीसी में बात करें तो पंद्रह सौ चार लोगों का सिलेक्शन हुआ है। वीआई में टोटल इकसठ लोगों का यानी सिक्सटी वन लोगों का सिलेक्शन हुआ है। एससी कैटेगरी में आते हैं तो नॉन PWD में टोटल आठ सौ चौंसठ लोगों का सिलेक्शन हुआ है और एचआई में टोटल तेरह लोगों का सिलेक्शन हुआ है। एसटी में चार सौ बासठ और एमडी में टोटल नौ लोगों का सिलेक्शन हुआ है। कुल मिला के बात करें तो पाँच हज़ार सात सौ छियालीस लोगों का सिलेक्शन हो चुका है। और दिव्यांगजन की बात करें तो टोटल एक सौ सैंतीस लोगों का सिलेक्शन हो चुका है यहाँ पर अब तक। अब आते हैं अगले पॉइंट में, पॉइंट नंबर सिक्स में। तो while due care has been taking preparing the result, RRC Western Railway reserve the right to make amendment to the provisionally declared panel at any subsequent stage. If any discrepancies or malpractice is noticed or brought to the notice of RRC at any stage, RRC Western Railway reserve the right to rectify any inadvertent error or typological printing mistake and declare any candidate unsuccessful or delete the number of or delete the name of candidate from the notified panel. तो दोस्तों बताया रहा कि यहाँ पर आरआरसी के पास पूरे अधिकार है कि अगर आरआरसी के पास आरआरसी के संज्ञान में कोई ऐसी गतिविधि अगर आपने की है और उसके संज्ञान में आई तो हो सकता है कि पैनल में नाम आने के बाद भी आपका लिस्ट से नाम हटा दिया जा सके। आरआरसी का जो डिसीजन है वही सर्वमान्य होगा और किसी भी प्रकार की प्रिंटिंग मिस्टेक के लिए आरआरसी के पास अधिकार है कि कभी किसी भी वक्त किसी भी स्टेज में वो सुधार कर सकता है। अब आते हैं पॉइंट नंबर सेवन में। देखिए यहाँ पर the decision of RRC Western Railway in this matter shall be final. तो मैंने ऑलरेडी बता चुका है दोस्तों कि आरआरसी वेस्टर्न रेलवे का जो डिसीजन होगा वही फाइनल होगा। उसके बाद है पॉइंट नंबर एट में। तो देखिए यहाँ पर This is only a provisional panel and not the final panel, which does not confirm upon the candidate any right for appointment in railway service. तो दोस्तों यहाँ बताया जा रहा है कि आपके ये प्रोविजनल पैनल है, ऐसा मतलब ये नहीं कि प्रोविजनल पैनल में नाम आने के बाद आपका जॉब हो ही जाएगा हंड्रेड परसेंट। तो लेकिन दोस्तों यहाँ पर अभी तो, तो फिलहाल ऐसा कुछ नहीं हुआ है। प्रोविजनल पार्ट पैनल में नाम आने के बाद आपको मान के चलिए कि 99% आपने स्टेज है वो क्लियर कर चुका है। और उसके बाद आते हैं पॉइंट नंबर नाइन में। तो देखिए यहाँ पर RRC will not entertain any individual queries in this regard. तो दोस्तों बताया जा रहा है कि आरआरसी की कि आप चाहो कि मेरे लिए मेरा कितना मार्क्स आया, मेरा क्यों सिलेक्शन नहीं हुआ, किसी पार्टिकुलर का आरआरसी इस जवाब नहीं देगा, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। अब आते हैं दोस्तों नेक्स्ट पेज में, सबसे लास्ट पेज में देखिए यहाँ पर list of candidate empanelled in provisional part ten. तो अब दोस्तों यहाँ पर कुछ नॉन दिव्यांगजन भी है, कुछ दिव्यांगजन भी है। तो arrange in order of roll number. तो दोस्तों बताया जा रहा है कि यहाँ पर प्रोविजनल पार्ट टेन में टोटल सोलह लोगों का सिलेक्शन हुआ है गैर दिव्यांगजन में और छः लोगों का दिव्यांगजन श्रेणी में सिलेक्शन हुआ है। सो फिलहाल दोस्तों आप देख सकते हो ये वो रोल नंबर यहाँ मौजूद है जिनका सिलेक्शन हुआ है। ये पहले आपका जो गैर दिव्यांगजन है उनका ये रोल नंबर है और उसके बाद यहाँ पर आपका जो दिव्यांगजन है फिलहाल यहाँ एलडी कैटेगरी और वीआई कैटेगरी में सिलेक्शन हुआ है कुछ लोगों का। तो ये यहाँ पर रोल नंबर मौजूद है, आप देख लीजिए कि कहीं इसमें आपका नाम तो नहीं है। अगर इसमें आपका नाम या रोल नंबर मौजूद है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हमारे चैनल की तरफ से आप सभी लोगों को हार्दिक शुभकामनाएं रेलवे ग्रुप डी की नौकरी के लिए। सो फिलहाल दोस्तों ये खबर आ रही थी वेस्टर्न रेलवे की तरफ से जो लेटेस्ट थी इस रिक्रूटमेंट सेक्शन में। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।